नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप ई श्रम कार्ड बनवाए हैं और ई श्रम कार्ड में आधार से लिंक बैंक खाता को अगर आप जुड़वाए होंगे तो आपका बैंक अकाउंट को डिलीट कर दिया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले आप चेक कर लें कि मेरा ई श्रम कार्ड में बैंक अकाउंट लिंक है या नहीं। अगर नहीं है तो जल्दी से आप इस प्रकार से जोड़ लें, नहीं तो जो भी आपको आर्थिक सहायता दिया जाएगा आपके बैंक अकाउंट तक नहीं पहुंच पाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप चेक कर लीजिए कि मेरा ई श्रम कार्ड में बैंक अकाउंट है या फिर डिलीट कर दिया गया है। तो दोस्तों चेक करने के लिए सबसे पहले आपको इस पेज पर चले आना है और इस पेज का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है और उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद इस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में टाइप कर देना है और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है और दोस्तों चेक करने के लिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है। तो पहला ऑप्शन जो है कि फिंगरप्रिंट के माध्यम से चेक कर सकते हैं और दूसरा ऑप्शन जो दिया गया है कि आंख के रिटीना यानी बायोमेट्रिक द्वारा जो स्कैन किया जाता है उसके द्वारा आप यहां से चेक कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन जो दिया गया है कि आधार ओटीपी के माध्यम से। तो चलिए हम यहां से हम आपको चेक करके दिखाते हैं ओटीपी के माध्यम से। तो चलिए हम ओटीपी को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद जो भी आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में टाइप कर देना है और उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और उसके बाद अपडेट ई केवाईसी इंफॉर्मेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों अगर आप ई श्रम कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है डाउनलोड यूएन कार्ड, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इस प्रकार से यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं ई श्रम कार्ड को। और दोस्तों एक ऑप्शन दिया गया अपडेट प्रोफाइल, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम आपको बतला देते हैं कि अगर आप ई श्रम कार्ड में किसी भी प्रकार को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि मेरा जो बैंक अकाउंट जो ई श्रम कार्ड के साथ जोड़ा गया था वो डिलीट कर दिया गया या फिर लिंक है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखिए नीचे से सेकेंड ऑप्शन पे दिखने, देखने के लिए आपको मिल जाएगा बैंक अकाउंट डिटेल्स, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इस फॉर्म को जो कि जितना भी कॉलम यहाँ पे देखिए खाली दिख रहा है, यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा है। यानी कहने का मतलब है कि दोस्तों कि जो भी आप ई श्रम कार्ड के साथ बैंक लिंक किए थे यहाँ पे डिलीट कर दिया गया है। तो दोस्तों एक जगह से मैं आपको और दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम बैक हो जाते हैं, इस प्रकार से देखिए हम बैक हो जाते हैं और उसके बाद इस प्रकार सबसे नीचे आते हैं। तो दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा प्रीव्यू प्रोफाइल, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों सबसे नीचे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा बैंक अकाउंट का पूरा डिटेल्स और यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए bank account seeded with Aadhaar और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नो। तो दोस्तों जिस समय ई श्रम कार्ड बना रहे थे उस समय हम यस को सिलेक्ट किए थे और यस सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों जो भी आधार कार्ड के साथ बैंक अकाउंट लिंक था उसका पूरा details, account number, IFSC code पूरा यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाता था और उसके बाद जो है कि हम अपडेट कर दिए थे। पर दोस्तों यहाँ पे देखिए नो के ऑप्शन जो दिख रहा है, यानी कहने के मतलब दोस्तों यही कि अगर आप ई श्रम कार्ड बनाते समय यस के ऑप्शन को आप सिलेक्ट किए होंगे तो दोस्तों एक बार जो है कि आपको इस प्रकार से चेक कर लेना है। अगर आपका बैंक अकाउंट को डिलीट कर दिया गया होगा तो दोस्तों एक बार आपको यहां से जोड़ लेना है, नहीं तो आपका जो भी आर्थिक सहायता मिलने वाला होगा वो आपके बैंक अकाउंट तक नहीं पहुंचेगा। तो दोस्तों बैंक अकाउंट जोड़ने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए बैंक अकाउंट डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस फॉर्म को आपको सही तरीके से फिलअप कर लेना है। तो सबसे पहले इस बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर को टाइप कर देना है और इस बॉक्स में फिर से अपना अकाउंट नंबर को टाइप कर देना है और इस बॉक्स में जो भी आपके बैंक खाता पे नाम है उस नाम को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और इस बॉक्स में आईएफएससी कोड बैंक का यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद इस बॉक्स में बैंक नेम का टाइप कर देना है और उसके बाद इस बॉक्स में ब्रांच नेम का टाइप कर देना है और उसके बाद अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों पूरा डिटेल्स को फिलअप कर लिए, उसके बाद अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो गया है। तो दोस्तों एक बार हमें यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे चलिए बैंक अकाउंट डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जितना भी कॉलम यहाँ पे देखिए जो फिलअप किए थे इस प्रकार से देखने के लिए आपको मिल रहा है। और दोस्तों एक जगह से मैं आपको और दिखा देता हूं। तो सबसे पहले बैक हो जाते हैं और उसके बाद सबसे नीचे एक ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पूरा बैंक का पूरा डिटेल्स इस प्रकार से देखने के लिए आपको मिल जा रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप एक बार चेक कर लीजिए और उसके बाद इस प्रकार से अपना बैंक अकाउंट को जोड़ दीजिए। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।